हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में आपको इंट्राडे के लिए एक ज़बरदस्त और पावरफुल TRADING STRATEGY बताने जा रहे हैं, जिसके बेसिस पे आप किसी भी स्टॉक्स में इंट्राडे में ट्रेडिंग कर सकते हैं और इवन निफ्टी और बैंक निफ्टी में भी इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और इसके साथ साथ इसके बेसिस पे अगर आप चाहो तो यहाँ पे आप ऑप्शंस में भी इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो। और यहाँ पे जो भी हम आपको इंट्राडे TRADING STRATEGY बताने जा रहे हैं वो दो इंडिकेटर के बेसिस बताने जा रहे हैं। दो पावरफुल इंडिकेटर है जिसका इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल भी इंक्रीज हो जाएगा। तो चलिए इसको सीखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चार्ट पे आना चाहेंगे और ये देख सकते हैं, ये जो चार्ट है आपका आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट है, 15 मिनट का चार्ट है, जिसको हम इंट्राडे में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको दो इंडिकेटर का इस्तेमाल हमने किया है। ये जो आपको दिख रहा है ये आपका क्या है, ये आपका सीपीआर यानी सेंट्रल पाइवट रेंज है। उसके साथ साथ यहाँ पे जो आपको सिंगल लाइन दिख रहा है ये है आपका पिवोट पॉइंट। इसका आपने नाम भी सुना होगा और यहाँ पे आप चाहो तो इसका आप यूज भी कर सकते हो। स्टडीज में आपको जाना है, यहाँ पे हमने Zerodha के काइट प्लेटफॉर्म को यूज किया। आपको पिवोट पॉइंट तो सारी जगह मिल जाएगा, लेकिन हो सकता है कि सेंट्रल पाइवट रेंज आपको बहुत कम जगह मिले। देख सकते हैं यहाँ पे हमने सेंट्रल पाइवट रेंज और पिवोट पॉइंट दो इंडिकेटर का यूज किया। आप स्टडीज में जाके इन दोनों इंडिकेटर को यूज कर सकते हैं। अगर आपके ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ये इंडिकेटर नहीं है तो आप यहाँ पे Zerodha में स्विच कर सकते हैं। चाहो तो आप Zerodha में यहाँ पे Demat account ओपन कर सकते हो और आपके सहूलियत के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप चाहो तो Zerodha में Demat account खोल सकते हो और इसका इस्तेमाल कर सकते हो। वापस से आते हैं, अब देखिए दो है यहाँ पे, सबसे पहला सेंट्रल पाइवट रेंज और दूसरा पिवोट पॉइंट। तो सबसे पहले यहाँ पे हम पिवोट पॉइंट को हटाते हैं, बाद में हम ऐड करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम सिर्फ सीपीआर को देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब आपका सीपीआर दिख रहा है, यहाँ पे आपको तीन लाइन दिखेगा। सबसे पहला को हम लोग क्या बोलते हैं, बॉटम सीपीआर, जो बीच वाला है इसको हम लोग बोलते हैं मिड सीपीआर, और जो ऊपर वाला लाइन है इसको हम लोग बोलते हैं टॉप सीपीआर। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, अगर आपने ये सेंट्रल पाइवट रेंज वाला वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो आप हमारा जरूर देख लीजिए, जहां पे आपको इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, जहां पे हमने इस सिंगल स्ट्रेटजी के बेसिस पे यानी इस सिंगल इंडिकेटर के बेसिस पे कैसे आप अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं उसके ऊपर हमने बात किया। लेकिन आज हम यहाँ पे क्या करेंगे, डबल कंफर्मेशन यूज करेंगे, सीपीआर के साथ साथ यहाँ पे हम पिवोट पॉइंट भी यूज करेंगे। तो यहाँ पे अगर आपने इसके ऊपर वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे भी ले जाके आपको दिखाना चाहूँगा।
तो यहाँ पे आपको हमारे YouTube channel equity2commodity के होम पेज पे आना है और यहाँ पे आपको सर्च बटन दिखेगा। सर्च बटन पे आपको सीपीआर टाइप करना। जब आप सीपीआर टाइप करेंगे तो हमारा CPR trading strategy for intraday वाला वीडियो अवेलेबल हो जाएगा, जिसको आप देख सकते हैं। इसमें हमने सीपीआर के ऊपर काफ़ी डिटेल से बात किया। यहाँ पे भी मैं आपको छोटा सा ओवरव्यू दे दूंगा, लेकिन अगर आपको इसके बारे में डिटेल से समझना है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, जहाँ पे आपको इसके बारे में एक कंप्लीट आइडिया मिल जाएगा। तो वापस से हम चार्ट पे आना चाहेंगे। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए, देख सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक का आपका 15 मिनट का चार्ट है। इसके बेसिस पे आप इंट्राडे आसानी से कर सकते हैं। और मैंने आपको तीन लाइन के बारे में बताया था, किसी भी आप सीपीआर को उठा लीजिए, ये आपका बॉटम, ये आपका मिड, ये आपका टॉप। अब यहाँ पे चार टाइप के सीपीआर होते हैं। एक वो सीपीआर होता है जहाँ पे प्राइस आपका नहीं आता, उसको हम लोग बोलते हैं वर्जिन सीपीआर। इन सब के बारे में हमने उस वीडियो में डिटेल से डिस्कस किया है। और एक वो रहता है जहाँ पे प्राइस आपका सीपीआर से ऊपर ट्रेड कर रहा है, यानी price trading above the top CPR. एक वो रहता है price trading below the bottom CPR, ये हो गया जहां पे बॉटम सीपीआर के नीचे प्राइस ट्रेड कर रहा है। और एक वो हो गया price trading within the CPR, आपका ये हो गया। तो ये चार टाइप का होता है। एक वर्जिन सीपीआर जहां पे प्राइस नहीं आता, एक वो होता है जहां पे सीपीआर से ऊपर प्राइस ट्रेड कर रहा, सीपीआर से नीचे प्राइस ट्रेड कर रहा और सीपीआर के बीच में प्राइस ट्रेड कर रहा। तो ये चार अलग अलग टाइप का होता है। इस चारों का इस्तेमाल हम अलग अलग तरीके से करते हैं, उसके लिए आप डिटेल से वो वीडियो देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे अब हम pivot point यूज करेंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसका इंट्राडे में हम इस्तेमाल कैसे करेंगे। उसको ऐड करने के लिए आपको स्टडीज में यहाँ पे जाना होगा और यहाँ पे आपको pivot point पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमारा pivot point भी ऐड हो जाएगा। देखिए अब हमारा जो दोनों स्ट्रेटजी यहाँ पे हम यूज करने वाले हैं, वो दोनों स्ट्रेटजी यहाँ पे आपका यहाँ पे चार्ट पे दिख रहा होगा। अब इसके बेसिस पे आप कैसे ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हो, ध्यान रखना है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको किस में ट्रेड लेना है, इंट्राडे में ट्रेड लेना, यानी सेम डे हम पोजीशंस बनाएंगे और सेम डे पोजीशंस को एग्जिट करेंगे। और इसके बेसिस पे आप चाहो तो ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो। कैसे ट्रेड कर सकते हो वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, बस आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। और ये चीज़ आपको बहुत कम जगह बताया जाएगा और ये काफ़ी एक्यूरेट होता है, क्योंकि ये आपका प्राइस एक्शन के बेसिस पे जो कि आपका क्रूशियल सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल बताता है। और इसके बेसिस पे अगर आप ट्रेड करोगे तो आप परफेक्ट टारगेट प्राइस, परफेक्ट आप स्टॉप लॉस, ये सारा कुछ आप फाइंड कर सकते हो। तो अगर आप इसके बेसिस पे ट्रेड करोगे तो आप perfect target, perfect stop loss, perfect entry और एग्जिट पॉइंट भी फाइंड कर सकते हो। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं, देखिए यहाँ पे आपको एंट्री कब लेना है। सबसे पहला सीपीआर आपको बताएगा कि आपको यहाँ पे एंट्री कब लेना है और कब आपको सेल साइड की तरफ जाना। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले सीपीआर को प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकला, जैसे ही टॉप सीपीआर को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, यानी ये जो पॉइंट है ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा यहाँ पे एंट्री पॉइंट, ठीक है। उसके बाद जब हमने सीपीआर के ऊपर वीडियो बनाया था तो हमने टारगेट प्राइस के लिए क्या बोला था, प्रीवियस हाई को हम यहाँ पे टारगेट प्राइस लेंगे, लेकिन कभी-कभी उसके बेसिस पे लोग सही से टारगेट प्राइस फाइंड नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए हमने एक सिंपल सा तरीका इस्तेमाल किया, पाइवट पॉइंट। जैसे ही ये आपका सीपीआर जो रेंज है, टॉप सीपीआर को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकले, तो टारगेट प्राइस कहाँ पे रखेंगे, अगला जो भी पाइवट पॉइंट होगा ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा टारगेट प्राइस। देखिए जैसे इसने सीपीआर को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला, ये इसने इसको टच किया, यानी इसने पाइवट पॉइंट को टच किया, और उसके बाद पाइवट पॉइंट यहाँ पे क्या काम किया, रेजिस्टेंस के रूप में काम किया, इसको टच किया, प्राइस वापस से यहाँ से पुल बैक दिखाया, यानी रिवर्सल दिखाया, और जैसे ही प्राइस यहाँ से रिवर्सल दिखाया उसके बाद ये जो लाइन है ये पहले रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, जैसे ही लेवल ब्रेक हुआ ये काम क्या काम करेगा, ये आपका बन जाएगा सपोर्ट। तो जैसे ही प्राइस यहाँ से वापस लौटा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, वापस से हमारा क्या टारगेट बन जाएगा, ये जो सीपीआर का टॉप सीपीआर रेंज है ये हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। इस तरीके से यहाँ पे हम डुअल डायरेक्शन में ट्रेड कर सकते हैं। ऑप्शंस में कैसे ट्रेड कर सकते हैं, जैसे ही इस लेवल को प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकला, आप ये जो प्राइस है, जैसे प्राइस आपका 730 के ब्रेक करके ऊपर निकला, इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 740 वाला कॉल ऑप्शंस बाई कर लेंगे, किसका, आईसीआईसीआई बैंक का। और जैसे प्राइस यहाँ पे आया, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसका प्रॉफिट बुक करके यहाँ से एग्जिट कर लेंगे। तो इस तरीके से इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड ले सकते हो। उसके बाद प्राइस जैसे ही नीचे आया तो हम क्या करेंगे, हम वापस से ये जो पॉइंट है 735 का, 735 का यहाँ पे हम क्या करेंगे, पुट ऑप्शंस यहाँ पे हम बाई कर लेंगे। ऑप्शंस की बात कर रहा हूँ, कैसे ऑप्शंस पे आप ट्रेड ले सकते हो। और ये देखिए ये सारा का सारा आपका इंट्राडे में हो रहा है। सेम डे इसको ब्रेक किया, सेम डे वापस लौटा है और सेम डे वापस से इसने इस टारगेट प्राइस को हिट किया, तो वापस से हम प्राइस इसके करीब आएगा तो यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे, नहीं तो इसके बेसिस पे आप फ्यूचर्स में चाहो तो फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हो, इंट्राडे में चाहो तो इंट्राडे में भी आप यहाँ पे डिलीवरी में भी ट्रेड ले सकते हो। तो इस तरीके से पहला पॉइंट यहाँ पे हो गया कि कहाँ पे आपको एंट्री लेना है, ये आपका एंट्री पॉइंट हो गया। उसके बाद स्टॉप लॉस कहाँ पे रखिएगा वो भी बहुत बड़ा क्रूशियल होता है। तो जैसे ही टॉप को ब्रेक करके ऊपर निकला तो यहाँ पे हम बाई करेंगे और जो इसका लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। अगर प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आता है तो फिर जैसे इसको ब्रेक करके प्राइस नीचे आएगा तो ये हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट। उसके बाद जो तीसरा पॉइंट बनेगा वो हमारा एसएल बनेगा। अगर हम बाई कर रहे हैं तो नीचे वाला एसएल बनेगा और सेल कर रहे हैं तो ऊपर वाला हमारा एसएल बन जाएगा, और बाई कर रहे हैं तो टॉप को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो हम एंट्री लेंगे, और सेल कर रहे हैं तो बॉटम को ब्रेक करके नीचे जाएगा तो हम क्या करेंगे, वहां पे एंट्री लेंगे। उसके बाद अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे पाइवट पॉइंट को सपोर्ट लिया और प्राइस आपका ऑल द वे अपसाइड की तरफ निकला है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम जो ट्रेडिंग डिसीजंस लेंगे वो सीपीआर के बेसिस पे लेंगे। तो आप चाहो तो पाइवट पॉइंट से जैसे प्राइस वापस से ऊपर की तरफ जा रहा है तो हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। पहला टारगेट प्राइस ये, दूसरा टारगेट प्राइस ये, लेकिन हम उसके बेसिस पे ट्रेड नहीं करेंगे क्योंकि हमें एंट्री कब लेना है, सीपीआर के बेसिस पे एंट्री लेना है। यानी प्राइस आपका सीपीआर के रेंज के अंदर आया और इसको ब्रेक नहीं कर पाया, वापस से यहाँ पे नीचे साइड की तरफ लौटा। जैसे ही यहाँ से नीचे साइड की तरफ लौटा, यहाँ पे हमारा क्या होगा, बॉटम को ब्रेक करके जैसे ही नीचे आया, ये हमारा बन जाएगा क्या, ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इंट्राडे में आप सेल साइड की तरफ आसानी से जा सकते हैं, नहीं तो आप चाहो तो यहाँ पे पुट ऑप्शंस भी बाई कर सकते हो। पुट ऑप्शंस कौन सा बाई करेंगे, टारगेट प्राइस क्या होगा, पहला यही टारगेट प्राइस होगा, यानी ये जो भी लेवल होगा, जिस भी लेवल पाइवट पॉइंट होगा उसके आसपास वाला आप चाहो तो पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हो। और उसके बाद देखिए प्राइस नीचे आया, इस टारगेट प्राइस को हिट कर दिया। तो इस तरीके से आप इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हो। और स्टॉप लॉस यहाँ पे हम क्या रखेंगे, जब प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आया तो ये हमारा क्या बन जाएगा, एसएल बन जाएगा। एसएल को यहाँ पे हिट नहीं किया क्योंकि हम एंट्री कब लेंगे, एंट्री इस वाले रेड कैंडल पे लेंगे और उससे पहले ही इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है तो उस टाइम पे हम एंट्री नहीं लेंगे, एंट्री उसके नेक्स्ट कैंडल पे लेंगे। तो इस तरीके से हम इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं और ये हमारा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। उसके बाद अगले दिन देखिए, अगले दिन भी क्या कुछ हुआ है, ये सारा कुछ काम क्या हुआ, ये सारा कुछ काम हुआ है आपका इंट्राडे में। इसलिए ये जो स्ट्रेटजी है ये सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे के लिए, या फिर इसको चाहो तो आप बीटीएसटी में भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन ये परफेक्टली काम करता है इंट्राडे में, इसलिए यहाँ पे हम टाइम फ्रेम भी ले रहे हैं पंद्रह मिनट का, ये आपको ध्यान रखना है। ये स्ट्रेटजी सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे ट्रेडर के लिए, अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगले दिन भी क्या हुआ देख सकते हैं आप, यहाँ पे टेंथ मई को ही देख रहे हैं, ये मई मंथ वाला ही डेटा है, जो रिसेंट डेटा वही डेटा। अब यहाँ पे देखिए ये आपका नैरो सीपीआर बना। नैरो सीपीआर कैसे बनता है वो भी मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन किया, वो वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पे सीपीआर आपका नैरो बना है। उसके बाद जैसे ही प्राइस सीपीआर को ब्रेक करके ऊपर निकला है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नैरो सीपीआर बना है, तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हम क्या रखेंगे, सीपीआर के लोएस्ट पॉइंट को स्टॉप लॉस नहीं बनाएंगे क्योंकि सीपीआर बहुत नैरो है। उसके बाद जो भी लोएस्ट पॉइंट है उस दिन का, उसको हम क्या रखेंगे, एज अ स्टॉप लॉस रख सकते हैं, या नहीं तो उससे नीचे का जो भी पाइवट पॉइंट है उसको हम एज ए स्टॉप लॉस इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी नैरो सीपीआर रहेगा तो हम सीपीआर के बेसिस पे स्टॉप लॉस नहीं रखेंगे, उसको बस हम as a entry point count करेंगे। इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। उसके बाद टारगेट क्या होगा, मैंने बताया अगला पाइवट पॉइंट, अगला पाइवट पॉइंट क्या है, ये है, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा टारगेट बन जाएगा। तो आप चाहो तो इंट्राडे में ये ऑप्शंस फ्यूचर जिसमें भी चाहो उसमें ट्रेड ले सकते हो। इसके बेसिस पे अगर आप ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे आप क्या करते हैं, सेवन ट्वेंटी वाला कॉल ऑप्शन उठा लेते हैं, जब इसके करीब आया तो यहाँ पे आप इससे प्रॉफिट भी बुक करके निकल सकते थे। अब यहाँ पे देखिए इस पाइवट पॉइंट को प्राइस टच किया, ब्रेक नहीं कर पाया, वापस से नीचे लौटा। जब वापस से नीचे लौटा तो आप यहाँ पे चाहो तो डुअल गेम कर सकते हो, यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ भी जा सकते हो, यानी यहाँ से आप इस पाइवट रेंज के लिए भी जा सकते हो। तो आप चाहो तो यहाँ पे वापस से आप सेवन टेन वाला पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हो या फ्यूचर्स में सेल कर सकते हो, या नहीं तो इंट्राडे में आप सेल भी कर सकते हो। देख सकते हो इंट्राडे में वापस से इसको टच किया। तो इस तरीके से आप pivot पॉइंट और सीपीआर को यूज करके आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। ये तो हो गया एक स्टॉक्स में। यहाँ पे मैं दूसरा एक और एग्जांपल आपको दिखाना चाहूंगा और ये है आपका रिलायंस में। यहाँ पे भी हमने 15 मिनट का ही टाइम फ्रेम यूज किया।
अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या कुछ हुआ, यहाँ पे आया, ये हमारा pivot पॉइंट है, pivot पॉइंट को सपोर्ट बनाया, फिर प्राइस ऊपर निकला, फिर आपका प्राइस सीपीआर के बीच में आया। सीपीआर को जब टच करेगा तभी हम अपना कॉल इनिशिएट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम सीपीआर के बेसिस पे एंट्री और एग्जिट पॉइंट लेंगे और जो pivot पॉइंट है वो हमारा क्या करेगा, वो हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा, यानी वो हमारा टारगेट प्राइस डिफाइन करने का काम करेगा। अब यहाँ पे सीपीआर का रेंज ज़्यादा है, तो जैसे ही सीपीआर को ब्रेक नहीं किया, प्राइस वापस लौटा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। और यहाँ पे क्या करेंगे, हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और ये जो लाइन है ये इसको हम एज ए स्टॉप लॉस के रूप में इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद टारगेट प्राइस क्या बन जाएगा, ये pivot पॉइंट टारगेट प्राइस बन जाएगा। सेम डे देख सकते हैं, टेंथ ऑफ मे की बात कर रहे हैं और प्राइस आपका ऑल द वे नीचे है और इंट्राडे में आपको प्रॉफिट देके गया है। और इस टाइम पे मार्केट आपका काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है और वॉलेटाइल मार्केट में हम इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कर रहे हैं और देख सकते हैं इसका एक्यूरेसी कितना है। अभी ज़्यादा एक्यूरेसी दिख रहा होगा, लेकिन इसका एक्यूरेसी आप 70% टू 80% ही मानिए, उससे ज़्यादा एक्यूरेसी दे रहा तो आपका लक है, लेकिन इससे ज़्यादा आप एक्यूरेसी का उम्मीद नहीं कर सकते हैं। और इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेड ले सकते हो, लेकिन मेरे कहने के बाद डायरेक्ट आप इंट्राडे ट्रेडिंग मत शुरू करो। सबसे पहले आपको क्या करना, पेपर ट्रेडिंग करना, बैक टेस्टिंग करना, उसके बाद वहाँ पर कुछ डाउट है तो आप मुझे क्लियर कीजिए, उससे आप कॉल करके कर सकते हैं या नहीं तो कमेंट सेक्शन में भी आप पूछ सकते हैं। उसके बाद अगर आपको सारा कुछ सही लग रहा, वहाँ पे सारा कुछ अच्छे तरीके से जा रहा, फिर आप लाइव ट्रेडिंग में कम पैसे से स्टार्ट कीजिए, फिर धीरे धीरे आप अपना कैपिटल इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये तरी, सही तरीका है मार्केट में एंट्री करने का। उसके बाद देखिए अगले दिन इलेवंथ मई की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, सीपीआर के रेंज में आया, प्राइस को ब्रेक नहीं कर पाया, प्राइस ऑल द वे नीचे आया। जैसे इसको ब्रेक करेगा हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, टारगेट प्राइस ये होगा, टारगेट प्राइस को इसने हिट किया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया और फिर यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला। जैसे यहाँ से प्राइस अपसाइड की तरफ निकलेगा, यहाँ पे क्या करेंगे हम pivot पॉइंट के बेसिस पे भी चाहो तो एंट्री ले सकते हैं और फिर ये हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। और यहाँ पे आते हम अपना क्या बुक करेंगे, टारगेट बुक कर लेंगे, यानी प्रॉफिट बुक कर लेंगे और हमारा इंट्राडे का टाइम भी हो गया। तो ये सारा काम क्या हो रहा है, इंट्राडे लेवल के बेसिस पे ही हो रहा है। फिर अगले दिन ये आपका वर्जिन सीपीआर रेंज बन गया, नैरो ही है लेकिन आपका वर्जिन ही बन गया, इसको बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे सीपीआर के लेवल को टच नहीं किया। तो यहाँ पे सीपीआर हमारा मेन पॉइंट होगा जिसके बेसिस पे हम एंट्री एग्जिट पॉइंट फाइंड करेंगे। उसके बाद आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में कौन काम करेगा, आपका pivot पॉइंट, वो आपको बताएगा कि टारगेट प्राइस क्या होगा। अगर हम बाई साइड की तरफ जा रहे हैं तो वहाँ भी आपको सीपीआर, वहाँ भी आपको pivot पॉइंट दिख जाएगा, और अगर हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं तो वहाँ भी आपको pivot पॉइंट दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप सीपीआर और pivot पॉइंट को यूज करके ट्रेडिंग कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट या कंफ्यूजन है तो आप फ्री हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपकी कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इससे हमें इंकरेजमेंट मिलता है। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।